हैंड ओफ गॉड गोल के लिए मशूर महान फुटबॉलर डिएगो माराडोना का 60 साल के उम्र में निधन हो गया है माराडोना का निधन दिल का दौरा पढ़ने से हुआ वे लंबे समय सी बीमार चल रहे थे दो सब्ता पहले ही बेन में कलोट की वज़े से उनकी सरजरी भी हुई थी डिएगो माराडोना को सर्वकालीन महान फुटबॉलर कहा जाता है अर्जेंटीना को 1986 फुटबॉल वर्लकप जितवाने में उन्होंने एहम भूमिका निभाई थी माराडोना ने 1976 में फुटबॉल की दुनिया में कदम रखा इसके एक दशक बाद उनकी कप्तानी में अर्जेंटीना ने 1986 का वर्लकप जीता इस दोरान उन्होंने खेल के इतिहास के दो यादगार गोल भी किये 1986 के वर्लकप की उस घटना को कौन भूलतकता है जब डियागो माराडोना ने इंगलेंड के खिलाफ मैच में हाथ की मदद से गोल किया गोल माराडोना के हाथ से लगकर हुआ था लेकिन रफरी ये देख नहीं सके और नतीज़ा अर्जेंटीना दूसरी बाल वर्ल्ल चेंपियन बना माराडोना का यही गोल फुटबॉल इतिहास में हैंड अफ गौड के नाम से मशूर है अर्जेंटीना के ब्यूनस आयलस में माराडोना की 9 फिट उची प्रतिमा भी लगी है माराडोना 1997 से 1994 तक अर्जेंटीना की टीम के सदसे रहे इस दोरान उन्होंने 91 मैच खेले और 34 गोल दागे उन्होंने 1982, 1986, 1990 और 1994 के कुल 4 वर्लकप खेले 2008 से 2010 तक वो अर्जेंटीना की टीम के कोच भी रहे 2010 वर्लकप में जब अर्जेंटीना को क्वाटर फाइनल्स में जर्मेनी की हाथों हार का सामना करना पड़ा तो वर्लकप के बाद माराडोना ने यह पर छोड़ दिया अर्जेंटीना के अलावा उन्होंने कई अन्य टीमों को भी कोचिंग दी माराडोना को FIFA Player of the Century पुरसकार के लिए इंटरनेट वोटिंग में पहला इस्थान मिला था और उन्होंने पेले के साथ पुरसकार में साज़ेदारी की थी माराडोना की निधन से पूरा खेल जगत छोक में डूबा है और सभी इस महानाय को श्रधानजली दे रहे हैं सचिन देंदुलकर ने शोक जताते हुए ट्वीट किया कि फुटबाल और खेल जगत में अपने महानतम सकूतों में से एक को खो दिया है वहीं सौरव गांगली ने लिखा मेरा हीरो नहीं रहा मेरा मैड जीनियस अब जीवन मरण के चक्र से मुक्त हुआ मैं तो सिर्फ तुमारे लिए फुटबाल दिखता था पुर्तगाल के खिलाडी के चैनल रोनालडो ने मारे डोना को जादुगर बताते हुए कहा कि वह काफी जल्दी दुनिया से चले गए रोनालडो ने ट्वीट किया आज मैंने अपने एक अच्छे दोस को अलविदा कह दिया और विश्व ने एक महान जीनियस को आप कभी नहीं बुलाए जा सकते